हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आपको भी एक्सिस बैंक का Credit Card चाहिए वो भी लाइफ टाइम फ्री, तो आज की इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, क्योंकि इस वाले वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने स्मार्टफोन से एक्सिस बैंक का Credit Card apply कर सकते हैं, वो भी लाइफ टाइम फ्री। तो वीडियो को स्किप ना करके एंड तक जरूर से देखना। साथ ही में इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं, कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पे देख लेते हैं।
सो गाइज, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दिखा दूं, मेरा Credit Card यहाँ पे अप्रूव हो चुका है। 30 मई को मैंने यहाँ पे Credit Card के लिए अप्लाई किया था, 3 जून को एलिजिबिलिटी चेक हुआ, साथ ही में Credit Card भी यहाँ पे अप्रूव हो गया। तो मैं आपको step by step complete process बताऊंगा कि क्या क्या आपको फिलअप करना है जिससे आपका Credit Card डेफिनेटली यहाँ पे अप्रूव हो जाए। तो अगर आपको भी एक्सिस बैंक का Credit Card चाहिए वो भी लाइफ टाइम फ्री, तो इस वीडियो को कहीं पे भी मिस मत करना, एंड तक जरूर से देखना। साथ ही मैंने चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं जिसमें मैंने आईसीआईसीआई बैंक के credit card, one card, HDFC bank के Credit Card एंड लोन के रिलेटेड भी बता रखा है कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हो जिससे आपको लोन या Credit Card मिल जाए। तो इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप हमारे चैनल पे विजिट करके videos भी चेकआउट कर सकते हो। सो गाइज, सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पे मैंने एक लिंक दे रखा है, जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाओगे एक्सिस बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे आप देख सकते हो Credit Card का ऑनलाइन अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है are you an existing Axis bank customer. अगर आपका एक्सिस बैंक में अकाउंट है या फिर कोई Credit Card है तो आप येस पर क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज नहीं है तो आप नो पर क्लिक कर सकते हो। अब जिनका ऑलरेडी अकाउंट होगा या Credit Card होगा, ऑलरेडी एक्सिस बैंक के पास उनकी इन्फॉर्मेशन होगी, जैसे नाम, आधार नंबर, पैन नंबर, तो यहाँ से उनको ज़्यादा कुछ केवाईसी वगैरह नहीं करवाना पड़ेगा। बट जिनकी नहीं है उनको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। तो मेरा एक्सिस बैंक में ना तो कोई अकाउंट है ना कोई Credit Card है, तो मैं नो पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे नो पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट में आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, पैन नंबर मांगा जा रहा है, साथ में pin code and annual income, साथ ही में कैप्चा आपको फिलअप करके नेक्स्ट कर देना है। जैसे मैंने सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर ली है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे बहुत सारे क्या करते हैं, गांव का पिन कोड नहीं डालते हैं, जो आधार कार्ड में पिन कोड है वो नहीं डालते हैं, एंड कोई सिटी का पिन कोड डाल के सोचते हैं कि मेरा Credit Card यहाँ पे अप्रूव हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है, मैंने अपने गाँव का एड्रेस यहाँ पे डाला है। बट आपकी क्रेडिट प्रोफाइल अच्छी होनी चाहिए, आपके पास जो ऑलरेडी Credit Card है उनकी लिमिट अच्छी खासी होनी चाहिए एंड सिबिल स्कोर वगैरह भी अच्छा होना चाहिए, तब आप अपने गांव का एड्रेस डाल सकते हो। अदरवाइज आप कोई सिटी का एड्रेस डाल के भी कार्ड अप्रूव करा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पिन कोड वगैरह डाल दिया, एनुअल इनकम डाल दी, साथ ही में जो कैप्चा फिल कर दिया। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे बहुत सारे Credit Card आपके सामने यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे Axis bank neo master card है, इसके कुछ फीचर्स वगैरह यहाँ पे दिखा रखे हैं, साथ ही में ज्वाइनिंग फीस, एनुअल चार्ज जो कि जीरो यहाँ पे दिखा रखे हैं। नो मोर पर क्लिक करके इसके और भी बेनिफिट वगैरह चेक कर सकते हो कि कौन कौन से मर्चेंट पे कितना यहाँ पे डिस्काउंट या कैशबैक मिल रहा है।
साथ ही में दूसरा Credit Card आप देख सकते हो, एक्सिस बैंक का एस Credit Card है, जिसके फीचर वगैरह भी आप देख सकते हो एंड इसका ज्वाइनिंग फीस जीरो है, साथ ही में एनुअल चार्ज है चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी। इसी तरीके से और भी आपको यहाँ पे Credit Card देखने को मिल रहा है, जैसे Flipkart Axis bank credit card है या फिर जो माई जोन Credit Card है वो भी यहाँ पे आपको दिखा रखे हैं। तो आपको जो Credit Card भी चाहिए वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हो। मेरे को ओनली एक्सिस बैंक का Credit Card लेना है क्योंकि मेरे पास एक्सिस बैंक का कोई भी Credit Card नहीं है, तो मेरे को जो लाइफ टाइम फ्री दिखेगा वही कार्ड मैं यहाँ पे अप्लाई कर लूँगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी सात Credit Card है, सातों लाइफ टाइम फ्री है, तो मेरे को कोई चार्जेस वाला Credit Card ऐड नहीं करना है। तो अगर आप चाहते हो कि नहीं मेरे को तो Flipkart Axis bank credit card चाहिए, वो चार्जेस वाला हो या फिर विथआउट चार्जेस वाला, तो आप वो वाला कार्ड भी ले सकते हो। अगर आप अपने Credit Card को कम यूज करते हो तो फ्री वाला कार्ड ले लेना, क्योंकि जो ज़्यादा यूज करते हैं वो तो अपना ट्रांजेक्शन कंप्लीट करके फीस को वेव ऑफ करा लेंगे, बट अगर आप कम यूज करोगे तो बेवजह यहाँ पे एनुअल चार्ज लगता रहेगा। तो मैंने यहाँ पे न्यू कार्ड को सिलेक्ट कर लिया है, जिसकी ज्वाइनिंग फीस भी जीरो है, एनुअल चार्ज भी यहाँ पे जीरो है। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया, ओटीपी हमें यहाँ पे इंटर करना है। ओटीपी डालने के साथ साथ नीचे एक यहाँ पे I agree का बॉक्स है, इस बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। तो एक पेज आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा जिसपे लिखा है I agree, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। ये टर्म एंड कंडीशन आपको एक्सेप्ट करना है एंड यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज में आपको अपनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है, जैसे आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ एंड कुछ इन्फॉर्मेशन आपको और भी यहाँ पे फिल करनी है। अब अगर जिनका ऑलरेडी एक्सिस बैंक में कोई अकाउंट है या Credit Card है तो एक्सिस बैंक वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो कर देता। मेरा ना कोई अकाउंट है ना कोई Credit Card है तो मेरे को यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल कर दी है जो कि आप आराम से फिल कर सकते हो, जैसे नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, टाइटल है, जेंडर है, साथ ही में आप अपने कार्ड पे क्या नाम चाहते हो वो यहाँ पे फिलअप करना है। Mother's name, father's name, married status अगर आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो वो यहाँ पे आपको चूज कर लेना है। नीचे आपको एड्रेस डिटेल डालना है, जैसे रेसिडेंस एड्रेस है और ऑफिस एड्रेस है। तो मैं एक एक करके यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। रेसिडेंस एड्रेस जो आपके आधार कार्ड में शो कर रहा है वो आपको यहाँ पे डालना है एंड इंटर ऑफिस एड्रेस भी आपको यहाँ पे डाल लेना है। जैसे मैंने रेसिडेंस एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर लिया एंड ऑफिस एड्रेस भी यहाँ पे फिलअप कर लिया। अब यहाँ पे आपको रेसिडेंस एड्रेस और ऑफिस एड्रेस जो आपने फिल किया था वो यहाँ पे दिखा दिया है। उसके बाद आप अपने कार्ड को कहाँ पे रिसीव करना चाहते हो वो यहाँ पे आपको चूज कर लेना है। मैंने यहाँ पे रेसिडेंस चूज किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी फिलअप करना है जिसपे आगे के अपडेट आपको मिल जाएंगे। साथ ही में कार्ड से रिलेटेड जैसे कार्ड का स्टेटमेंट हो गया और ऑफर वगैरह हो गया, सारे की ईमेल आपको इस ईमेल पे मिल जाएंगी। नीचे एक बॉक्स है उसको आपको टिक मार्क करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपको अपना इंप्लॉयमेंट टाइप चूज करना है, जैसे सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है। तो अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड है तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड चूज कर सकते हो। जैसे बहुत सारे ऐसे ही कोई काम करते हैं, बिजनेस यहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं है, जैसे जीएसटी नंबर नहीं है, बिजनेस के नाम से आईटीआर वगैरह फिलअप नहीं करते, तो वो सेल्फ एम्प्लॉयड चूज कर लेते हैं, आगे की प्रोसेस कर देते हैं, कार्ड उनका रिजेक्ट हो जाता है। बट आपको ऐसा नहीं करना, अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको सैलरी पे जाके वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर देनी है। तो मैं यहाँ पे सैलरी पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है वो फिलअप कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे नेट एनुअल इनकम जो कि स्टार्टिंग में फिल किया था वो यहाँ पे आ गया। एम्प्लॉयमेंट सेक्टर आप कौन सी कंपनी में काम करते हो, प्राइवेट है या फिर पब्लिक है या फिर गवर्नमेंट है, वो आपको चूज कर लेना। मैंने प्राइवेट लिमिटेड यहाँ पे कर दिया। उसके बाद ऑक्यूपेशन कोड ऑटो फिलअप यहाँ पे हो रखे हैं। सोर्स ऑफ फंड क्या है, सैलरी है, तो वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद टाइप ऑफ इंडस्ट्री यहाँ पे बैंकिंग लिख दिया, कंपनी नेम यहाँ पे लिख दिया and tenure in current job, आप इस जॉब में कितने साल से काम कर रहे हैं एंड इसका कितने साल का एक्सपीरियंस आपके पास है, वो आपको फिलअप करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपका जो Credit Card का अप्लाई प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। इसमें लिखा है thank you for interest, application process has been initiate for Axis Bank credit card, we will update you with the status shortly. Application reference number यहाँ पे दिखा रखा है जिससे आप अपने Credit Card को ट्रैक कर सकते हो। अभी तक आपने जो प्रोसेस किया उससे आपने इस Credit Card के लिए अप्लाई किया है। अभी आपको वीडियो केवाईसी वगैरह भी करनी पड़ेगी, बट अगर आप एलिजिबल नहीं है तो यहीं पे आपको रिजेक्शन का एसएमएस या ईमेल आ जाएगा। अगर आप, आप यहाँ पे अप्रूव होते हो तो आपको वीडियो केवाईसी के लिए बोला जाएगा। जैसे मेरा कार्ड यहाँ पे अप्रूव हो गया, इसके बाद मेरे पास वीडियो केवाईसी का एसएमएस आया समथिंग तीन चार घंटे के बाद। तो मैंने वीडियो केवाईसी कैसे कंप्लीट किया वो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिल जाएगा। उसमें क्या क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, क्या बोलना पड़ता है, क्या दिखाना पड़ता है, जिससे Credit Card मेरा यहाँ पे अप्रूव हुआ है। साथ ही में मेरा एक्सिस बैंक में अकाउंट वगैरह नहीं है तो एप्लीकेशन को कैसे यूज करूंगा, साथ ही में इसके पिन वगैरह कैसे सेट करूंगा, इस कार्ड को मैनेज कैसे करूंगा, आगे आने वाले videos में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप एक्सिस बैंक के Credit Card के लिए अप्लाई कर सकते हो। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से आप चेकआउट कर लेना, अप्लाई कर लेना। बाकी अगर आपको ICICI bank, HDFC bank, one card, इनसे Credit Card चाहिए फिर लोन चाहिए तो ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, आप मेरे चैनल पे विजिट करके चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको हमारे videos यूजफुल लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो जरा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। साथ ही में कुछ पूछना हो, कुछ सजेस्ट करना हो तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जरूर से करना, साथ में बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस कर देना ताकि आने वाले videos के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज के इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।